Karma vipaka samhita basically ये वो विद्या है जहां पर आपके पूर्व जन्म के कर्मों को डिकोड किया जाता है। ठीक है, ठीक है। तो डिकोड करने से क्या मिलता है कि हम उस प्लैनेट से संबंधित या उस नक्षत्र से संबंधित कोई भी कर्म जैसा हमने पिछले जन्म में किया, पिछले से पिछले जन्म में किया, उसको समझ पाए और उसका उपाय निकाल के उसका निवारण कर सके।
हाँ। हाँ।
अगर अच्छे कर्म किए हैं तो अच्छे फल मिलेंगे, अगर बुरे कर्म किए हैं तो बुरे फल मिलेंगे। तो karm vipaka samhita का सबसे मूल उद्देश्य ये होता है कि ये नक्षत्रों के चार पदों के बारे में बताते हैं। नक्षत्रों में चार पद होते हैं और हर एक पद क्यों आपको मिला है, चाहे वो लगन हो, चंद्र,
सैटरडे ये कौन सा सैटरडे ये?
लगन हो, चंद्रमा हो। रमेश ओझा जी जरा म्यूट कर लीजिए। लग्न हो, चंद्र हो या कोई भी प्लेनेट हो, उस कंडीशन में karm vipaka samhita यहाँ पर आपको एक जगह पे ये हेल्प करता है कि पर्टिकुलर लग्न आपको क्यों मिला हुआ है, पर्टिकुलर लग्न के साथ साथ आपको कुंडली के जो ग्रह है वो क्यों मिले हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर जो जो है प्लीज आप लोग अपना अपना कैमरा ऑन कर लीजिए, नहीं तो बिल्कुल ब्लैंक ही लग रहा है। कुछ लोग हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार,
सर अभी स्टार्ट हुआ है सर?
अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ है। हाँ जी हाँ जी। रमेश ओझा जी, जयंती जी, म- मुकेश जी, तिशी, मोहन जी, कविशा, सबने ऑन किया हुआ है। ठीक है, कैमरा ऑन करके रखिए प्लीज, कम से कम पता तो चले, नहीं तो ऐसा लगता है ब्लैंक है। रितिका अग्रवाल, नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार सर।
तो karm vipaka samhita का मूल सिद्धांत यह है कि आपके पूर्व जन्म में कितने पूर्व जन्म के कर्म आपके पड़े हुए हैं, जिसको, जिसका ड्यू रह गया और उसको हम सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, वैसे हमारी कुंडली से हमें सिर्फ चार जन्मों का पता चलता है, पिछले चार जन्मों का। अगर आपकी कुंडली में कोई प्लैनेट किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो इसका मतलब इस जन्म के ठीक पिछले जन्म में आपने जो कर्म किया है उसमें उस प्लैनेट का इन्वॉल्वमेंट था, ठीक है, या उस प्लैनेट से रिलेटेड आपने पिछले जन्म में कर्म किया है। अगर यही नक्षत्र का दूसरा पद हो तो इसका मतलब इसके पिछले के पिछले जन्म में उस प्लैनेट से संबंधित कर्म आपका ड्यू रह गया।
ठीक इसी तरह से अगर तीसरा पद आ रहा है तो उसके फिर प्रीवियस टू प्रीवियस, और चौथे पद में सबसे लास्ट, चौथा मतलब इसके पिछले चौथे जन्म में आपने क्या कर्म किए हैं उसका रिजल्ट वो प्लेनेट देगा। ठीक है, अब यहाँ पर कई जगह पे हमारे शास्त्रों में, वेदों में उल्लेख है कि चार जन्म क्या सौ दो सौ जन्म के भी कुछ कुछ कर्म ऐसे ड्यू रहते हैं जिसको हमें भोगना पड़ता है। वो कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप कितने पुण्य करते हैं और कितने पाप कर्म करते हैं, उसका लेखा जोखा उसके ऊपर। तो Karm VIPAK Samhita आपके इन चार पदों के बारे में बहुत अच्छे से बताते हैं और इन चार पदों का आपको हिसाब किताब देना पड़ता है अकॉर्डिंग टू आपके दशा अंतर्दशा के हिसाब से। अब यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से Karm VIPAK Samhita पहला जो उसमें बताते हैं पहले चैप्टर में कि जो प्लैनेट नक्षत्र के, किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में आता है, वो प्लैनेट से संबंधित चीजें जो है आपको ब्राह्मण यानी ब्रह्म ब्राह्मण के जैसा उसका रिजल्ट मिलेगा। कोई प्लैनेट सपोज बृहस्पति अगर किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो उसका बृहस्पति के साथ कनेक्शन बहुत अच्छा होगा, उसके अंदर बृहस्पति के बहुत अच्छे गुण होंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि बृहस्पति और शुक्र ये दो प्लैनेट जो है ब्राह्मण में आते हैं, ब्राह्मण प्लैनेट में। उसी तरह दूसरे पद में अगर कोई प्लैनेट रहता है किसी भी नक्षत्र के तो वो बन जाता है क्षत्रिय, यानी उसके अंदर राजसिक गुण ज्यादा होगा। ब्राह्मणों के अंदर सात्विक और क्षत्रियों के अंदर थोड़ा राजसिक थोड़ा सात्विक, क्योंकि वो भी मिक्स होते हैं, क्योंकि उनको भी ये दो मेन तीन गुण होते हैं, लेकिन इन तीन गुणों के ये चार पदों में हम डिवाइड करते हैं। तो क्षत्रियों को थोड़ा सा सात्विक और थोड़ा सा राजसिक मिलता है। इसी तरह से तीसरे चरण में अगर कोई प्लैनेट आ रहा है या कोई दूसरा, जैसे आपका लग्न आ गया, चंद्र आ गया, तो वो वैश्यों वाले गुण होंगे, मतलब पर्टिकुलर वो प्लैनेट व्यक्ति को वैश्यों जैसा रिजल्ट देगा, यानी बिजनेस माइंडेड, ये पूरी तरह से राजसिक हो गए। और उसी तरह से चौथे चरण में जो प्लैनेट है नक्षत्र के, वो शूद्र आ गए, पूरी तरह से तमस, तामसिक, ठीक है, तामसिक रिजल्ट देंगे, यानी कि उससे रिलेटेड जो भी काम आएगा उस काम को आपको बहुत हार्डवर्क के साथ करना है, क्योंकि वही प्लैनेट लास्ट बचा हुआ है जिसका कर्म आपको इस जीवन में निपटाना ही है किसी भी हालत में। ठीक है, तो चौथे चरण का जो भी प्लैनेट होगा उससे रिलेटेड काम आपको करना है, मतलब वो मैंडेटरी हो जाता है। ठीक है। तो।